gandhiji ki mitvayta. गांधी के सामने डाक का ढेर लगा था। वह आए हुए प्रत्येक पत्र को ध्यान से पढ़ते जाते और जो हिस्सा कोरा होता उसे कैंची से काटकर अलग रख लेते। एक सज्जन वहीं पास में बैठे थे और बहुत देर से गांधी जी की कतरनी देख रहे थे। उन्होंने बहुत आश्चर्य से पूछा, मैं यह जानना चाहता हूँ कि आप इन कतरनों को एक और एकत्रित कर क्यों रखते जा रहे हैं? इनका क्या उपयोग है? गांधी जी ने कहा, मुझे जब पत्रों के उत्तर देने होते हैं तब मैं इन्हीं कतरनों का उपयोग करता हूँ। यदि ऐसा न करूँ तो यह कागज बेकार हो जाएंगे और इससे दो प्रकार की हानियां होंगी। एक तो बेकार में ही खर्च में वृद्धि हो जाएगी और दूसरे राष्ट्रीय संपत्ति नष्ट हो जाएगी। किसी देश में जितनी वस्तुएं होती हैं वह सब उस देश की संपत्ति मानी जानी चाहिए। हमारा देश निर्धन है, इसी स्थिति में हमें धन का दुरुपयोग न करना चाहिए। gandhiji ki mitvayta का एक अंश भी हम अपना लें तो हमारी तेजी से प्रगति होने में देर न लगे।